हेलो फ्रेंड्स एंड स्टूडेंट्स, मेरा नाम shivam puri है। आशा करता हूँ कि आप लोग सब ठीक होंगे। बच्चों, जैसे कि आपको पता है कि class 11th के अंदर एक सब्जेक्ट है जिसका नाम है रिटेल, और उसी सब्जेक्ट की आज हम ट्वेंटी फिफ्थ लेक्चर वीडियो आपके लिए लेके आए हैं। बच्चों, हमने शुरू किया है unit 2 process of credit applications, जिसके अंदर हमारे आते हैं 4 sessions. Session 1 features and conditions for credit sales, session 2 credit checks and getting authorization, session 3 processing credit requisitions, session 4 techniques for determining credit worthiness. बच्चों ने शुरू किया है session 1 features and conditions for credit sales. जैसे कि आप लोग सब देख सकते हैं कि एक तरफ है सेलर और उसके पास सामान खरीदने कौन आया है, बायर। सत्र 1 क्रेडिट बिक्री के लिए सुविधाएँ और शर्तें। बस शुरू हम करते हैं आज के क्वेश्चन के साथ। Question number 4, what is credit sale agreement? प्रश्न 4, क्रेडिट बिक्री समझौता क्या है? credit sale के बारे में तो हम समझ गए, लेकिन एग्रीमेंट भी तो आ गया वर्ड एक। एग्रीमेंट क्या होता है? ठीक है, जब दो पार्टीज आपस में मान जाती हैं तो उनके बीच में क्या हो जाता है, समझौता हो जाता है, एग्रीमेंट। अब आंसर के रूप में इसको पढ़ते हैं। ठीक है, a credit sale agreement is a contract for the sales of goods under which the buyer pays in installments, becoming the owner of the goods either when the contract is made or on completion of payment, depending on the terms of the individual contract. I believe कि इस स्टेटमेंट पढ़ने से काफ़ी कुछ क्लियर हो गया होगा। एक बार Hindi में पढ़ लेते हैं इसको। उत्तर, एक क्रेडिट बिक्री समझौता माल की बिक्री के लिए एक अनुबंध है जिसके तहत खरीदार किश्तों में भुगतान करता है, व्यक्तिगत अनुबंध की शर्तों के आधार पर जब अनुबंध किया जाता है या भुगतान पूरा होने पर माल का मालिक बन जाता है। अब देखिए credit sale agreement है क्या, कि जब दो पार्टीज हैं आपस में बैठी हैं, ठीक है, एक सेलर है एक बायर है, आपस में डिस्कस करते हैं। पहली बात तो दो पार्टीज होनी ज़रूरी हैं, ठीक है। वो दो पार्टीज आपस में डिस्कस करती हैं, दे कमिंग विद कुछ ना कोई कंक्लूजन निकालती हैं कि क्या टर्म्स पॉलिसी रहेंगी उस क्रेडिट की, आप हमें एक महीने का उधार दे रही हैं, ठीक है, अ, कितने अमाउंट तक का हम आपकी शॉप से उधार ले सकते हैं, एक, एक पूरा डील बनेगी, उनका एग्रीमेंट बनेगा कि ठीक है आप 20,000 तक का आप सामान हमारे स्टोर से credit sale पे ले सकते हैं, मेक एन एग्रीमेंट जो कि एक रिटर्न में होगा, ठीक है, and then the both parties agree करती हैं, साइन करती हैं, and then make a deal of it, ठीक है। तो ये हो गया क्रेडिट एग्रीमेंट, जब वो एग्रीमेंट डिफाइन हो गया। और देखिए क्रेडिट एग्रीमेंट की जब बात की स्टेटमेंट के अंदर कि देखिए या तो आप उसकी पेमेंट कर देंगे तो आप उसके पूरे ऑनर हो जाएंगे, या जब एग्रीमेंट बन गया तब भी आप उस चीज़ के ऑनर हो गए। अब वो जब हम चीज़ की बात कर रहे हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल कि आपने कार खरीदी लोन पे, ठीक है, मीन्स की क्रेडिट पे आपने कार को ख़रीदा, कार की की आपके पास आ गई, तो कार के मालिक आप हैं, लेकिन उस एग्रीमेंट के तहत अगर आप ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, आप पेमेंट ही नहीं करते हैं, लोन वापस नहीं करते, तो वो आपकी कार आपकी नहीं है उस कंडीशन पे। इसलिए कंफ्यूज नहीं होना कि हाँ अगर एग्रीमेंट हो गया, कॉन्ट्रैक्ट हो गया तो वो चीज़ हमारी होगी, नहीं, वो चीज़ आपकी कम्प्लीटली तो तभी होगी जब आप फुल पेमेंट कर देंगे, लेकिन आप तब भी उसके ऑनर हैं जब आपने कॉन्ट्रैक्ट बना लिया, ठीक है। बट कंडीशन ये है कि आपने कोई भी ऐसा काम नहीं करना जो एग्रीमेंट के तहत आपको बोला गया है कि आपने ऐसा नहीं करना। वो ऐसा कुछ करते हैं तो वो होता है ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट, मतलब कॉन्ट्रैक्ट को तोड़ दिया गया, ठीक है। So thanks for watching this video. बच्चों अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है then do like the video, subscribe the channel और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भूलिएगा, और अगर हो सके तो वीडियोस को शेयर भी कीजिएगा, ठीक है। Thanks and have a good day बच्चों।